चोराऊ सरपंच अशोकसिंह राजपुरोहित की प्रेरणा से दिव्यांग करनाराम का गुजरात में हुआ निःशुल्क ऑपरेशन। करनाराम ने डॉक्टर व सरपंच अशोक राजपुरोहित का जताया आभार। उपखण्ड क्षेत्र के चोराऊ निवासी की सड़क दुर्घटना में अंदरूनी चोट लगने के कारण गुजरात के पालनपुर में एक निजी अस्पताल में लाखों रुपए का निःशुल्क इलाज किया गया है। जानकारी के अनुसार चोराऊ सरपंच अशोक राजपुरोहित ने बताया, गौशाला में पिछले लंबे समय से कार्य करने वाले करनाराम भील गौशाला कार्य से जालोर जा रहा था। इसी दरमियान मांडवला टोल प्लाजा के पास डिवाइडर से टकराने के कारण एक्सीडेंट हो गया था, जिसे जालोर के सरकारी अस्पताल में भर्ती करवाया गया। उसके बाद सिर में अंदरूनी चोट होने के कारण आगे रेफर करने की बात की गई, जिस पर सरपंच अशोकसिंह राजपुरोहित ने तत्काल पालनपुर के मेडिप्लस देवड़ा हॉस्पिटल में भर्ती करवाया तथा करनाराम भील के बारे में डॉक्टर अजयपाल सिंह देवड़ा को विकलांग होने, गरीब परिवार से होने तथा गौशाला में कार्य करने आदि की पूरी जानकारी दी। जिसके बाद डॉक्टर देवड़ा की ओर सरपंच राजपुरोहित के कहने पर करनाराम भील के सर में लगी अंदरूनी चोट का करीबन एक लाख से अधिक रुपए का निःशुल्क इलाज किया गया, जिस पर सरपंच ने देवड़ा को धन्यवाद ज्ञापित किया। साथ ही डॉक्टर की ओर से पूरे आठ दिन तक अस्पताल में भर्ती रखा गया तथा पूर्ण रूप से स्वस्थ होने के बाद अस्पताल से छुट्टी दी। वहीं पालनपुर के मेडिपल्स अस्पताल के डॉक्टर अजय सिंह देवड़ा ने इस प्रकार से गरीब के लिए भगवान बनकर निःशुल्क इलाज किया। दिव्यांग करनाराम ने स्वस्थ होकर घर आने के बाद सरपंच राजपुरोहित अशोक सिंह का आभार जताया व डॉक्टर का भी आभार जताया। इस दौरान नरपत सिंह दहिया, ग्राम विकास अधिकारी दिनेश विश्नोई, मांगाराम भील, अशोक मेघवाल, पठान भाई, सक सिंह रावणा, कालूराम मेघवाल सहित अन्य मौजूद रहे।
वो विकलांग आदमी तो मेरा नाम करनाराम है और गौशाला रे काम थी जालोर गयो तो उसमें एक्सीडेंट हुआ तो सरपंच साहब तुरंत आया और मेरो बटे पालनपुर भर्ती करवायो और बटे जो भी बिल बनियो कम से कम लाख डेढ़ लाख रुपये बिल बनियो वणमा डॉक्टर साहब एक रुपयो भी सरपंच साहब रे कहने पर नहीं लीधो। सरपंच साहब अशोक जी राजपुरोहित और डॉक्टर साहब को बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं डॉक्टर साहब और सरपंच साहब को आज दिन तक ज़िंदगी में नहीं भूलूँगा। धन्यवाद सर।